Hello everyone, welcome to my channel Wheel of Fortune 1111। मैं हूं आप सबकी Tarot card reader and healer Purba Ghosh. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे हो गाइस। सो आज की जो रीडिंग है वो अप्रैल प्रेडिक्शन होगी सारे साइंस वालों के लिए, सारे राशियों के लिए। हम देखेंगे ये जो अप्रैल मंथ आ रहा है वो आपकी लाइफ में क्या चेंजेस लेकर आ रहा है और अप्रैल मंथ पे आपकी love life, career, health, professional life, personal life सब कुछ कैसा रहेगा, ठीक है। पूरी तरीके से मंथली प्रेडिक्शन करने वाले हैं। सो आज आपको अपना साइन सिलेक्ट करना है। अब मैं क्लियर कर देती हूँ कि किस तरीके से आप अपना साइन चूज़ करेंगे। देखिए, ये सन, मून एंड राइजिंग या फिर आप एक्सटेंडेड कह सकते हैं, साइन पे बेस्ड है, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं तो आप अपनी राशि चूज़ कर सकते हैं, यानी कि मून साइन। अगर आप चाहते हैं तो आप सन साइन भी चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप चाहें तो आप अपना राइजिंग भी चूज़ कर सकते हैं। जिस साइन से आप ज़्यादा कनेक्टेड हो, जिस साइन को आप चूज़ करके अपनी प्रेडिक्शन देखना चाहते हो, ठीक है, जिस साइन को आप ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हो उस साइन के अकॉर्डिंगली आप चूज़ करके अपनी प्रेडिक्शन देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सन, मून एंड राइजिंग के बेसिस पर हो रहा है, ओके। तो आप अपने अकॉर्डिंगली चूज़ कर सकते हैं। आपकी सन साइन चूज़ कर सकते हैं, मून साइन चूज़ कर सकते हैं, राइजिंग भी चूज़ कर सकते हैं, that's up to you, okay. So यहाँ पर चार ऑप्शंस हैं, ठीक है। सो फर्स्ट ग्रुप में है हमारे पास अर्थ साइन, यानी कि अगर आपका साइन वर्गो, टॉरस, कैप्रिकॉन यानी कि कन्या, मकर या तुला है, कन्या, वृषभ या मकर है, ओके, अर्थ साइन में, तो आपको ग्रुप 1 चूज़ करना है। सेकेंड ग्रुप में हमारे पास है एयर साइन, यानी कि एक्वेरियस, लिब्रा, जेमिनाई, कुंभ, मिथुन, तुला, ठीक है। थर्ड ग्रुप में हमारे पास है water sign, Cancer, Scorpio, Pisces यानी कि कर्क, वृश्चिक, मीन। और फोर्थ ग्रुप में है हमारे पास फायर साइन, यानी कि एरीज, लियो, सजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु, ठीक है। तो ये सारे साइंस यहाँ मौजूद हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंगली चूज़ कर सकते हैं। This is 1, this is 2, this is 3 and this is 4। ये एक टाइमलेस रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, आप सबके लिए है, आप सब देख सकते हैं। बाकी डिटेल्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, आपको सारी details related to tarot classes, energized gemstones, crystals, remedies सब कुछ मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए आप बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं आज की रीडिंग। हेलो पाइल नंबर 1, अगर आपकी अर्थ साइन है यानी कि विर्गो, टॉरस, कैप्रिकॉन, कन्या, वृषभ या मकर है, तो देख लेंगे अप्रैल मंथ आपके लिए कैसा रहने वाला है। मंथली प्रेडिक्शन पूरी तरीके से आपके लिए कर लेते हैं। सो ये एक टाइमलेस रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, आप सबके लिए है, आप सब देख सकते हैं। बाकी डिटेल्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें, आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। ओके, तो देख लेते हैं कि पूरे मंथ की एनर्जी आपके लिए कैसी रहने वाली है अप्रैल मंथ में। जब तक मैं शफलिंग कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ पॉजिटिव रहिए।
हमारे पास है action number 17। So April month में आपकी एनर्जी बहुत ज़्यादा फास्ट मूविंग रहने वाली है, ठीक है। बहुत ज़्यादा आप बिजी रहने वाले हो, बहुत ज़्यादा आप काम करने वाले हो, ठीक है। हो सकता है कि आपको बहुत ज़्यादा टाइम भी ना मिले, ठीक है, अपने आप को पैम्पर करने के लिए या फिर मस्ती करने के लिए, घूमने फिरने के लिए, ट्रिप पे जाने के लिए। पूरी तरीके से आप बिजी रहने वाले हो। मुझे लगता है कि आपकी जो फेमिनिन एनर्जी है एंड जो मैस्कुलिन एनर्जी है वो बैलेंस में आने वाली है। और मुझे लगता है किसी चीज़ की रैपिड मूवमेंट आपकी ज़िंदगी में होगी, ठीक है। तो कोई अचीवमेंट, कोई अप्रिसिएशन या कोई एक बड़ा ऑफ़र आपके लाइफ में आ सकता है, जिसके बाद आप उस चीज़ को अपना कर काम करने में लग जाओगे या बिज़ी हो जाओगे आप बेसिकली। तो बेसिकली मुझे नज़र आ रहा है कि आपकी लाइफ जो है वो बहुत तेज़ बढ़ रही है और आप जो है ना आप चेस करना शुरू करोगे अप्रैल मंथ से जो आपकी डेस्टिनेशन है रियल में या फिर जो आपकी गोल्स हैं उसके पीछे, मतलब आप फ्रूटफुल चीज़ों के पीछे चेस करना शुरू करोगे। ये एनर्जी मुझे आ रही है। और आपको कोई अप्रिसिएशन मिल सकता है या फिर हो सकता है कि जिस चीज़ के लिए आप हासिल किए जा रहे हो अब तक, अप्रैल मंथ में उस चीज़ के लिए आपको रिकग्नाइज़ किया जाएगा, ठीक है, आपको अप्रिशिएट किया जाएगा, लोग पसंद करेंगे आपको, ठीक है, या फिर आपकी फैमिली जो है पहचानेगी आपके स्किल्स को, आपको समझेंगी। ओके, सो बेसिकली मुझे यहाँ नज़र आ रहा है कि बहुत ज़्यादा आपको समझ ही नहीं आएगा कि अप्रैल मंथ आपका कैसे बीत गया, ठीक है। बहुत जल्दी बीत जाएगा आपके लिए, आपको ऐसा फील होगा कि आपको ज़्यादा टाइम मिला नहीं अप्रैल मंथ में, ठीक है। तो ये एनर्जी आपकी रहने वाली है बहुत ही ज़्यादा फास्ट मूविंग। ओके, सो चलिए और भी कार्ड्स हम देख लेते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि आपकी लव लाइफ में अप्रैल मंथ में क्या होने वाला है। हमारे पास है 4 ऑफ कप्स। ओके, सो आपके लव लाइफ में मुझे क्लियरली नज़र आ रहा है कि अप्रैल मंथ में आपको ऑप्शंस, चॉइसेस, लोग मिलेंगे, ठीक है। पास्ट से भी कुछ लोगों के आने के चांसेस हैं बहुत अचानक से, ठीक है। पास्ट के लोगों से, पास्ट के एक्स हो सकते हैं, क्रश हो सकते हैं, या फिर कोई सीक्रेट एडमायरर हो सकता है, करंट का कोई सीक्रेट एडमायरर हो सकता है, जिनके तरफ से आपको कन्फेशन मिलेगा, ठीक है। जो कोई आपको एक्सप्रेस करेंगे, कॉन्टैक्ट मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं और नए प्रपोजल आने के भी चांसेस हैं। सो अगर आप बिल्कुल सिंगल हो तो नए नए एक से ज़्यादा लोग आपको अप्रोच करना चाहेंगे, आपसे बात करना चाहेंगे, आपको डेट पर लेके जाना चाहेंगे। आपको नज़र आएगा कि आपके पास ऑप्शंस हैं लव लाइफ शुरू करने के लिए, आपके पास चॉइसेस हैं, लेकिन मुझे लगता है कि आप बहुत ज़्यादा खुश नहीं होगे उस ऑप्शन से भी, because आपको वो सेटिस्फैक्शन वाली एनर्जी नहीं मिलेगी जिस तरीके के पर्सन या जिस तरीके के कनेक्शन आप चाहते हैं वैसा आपको वहाँ पे सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा अप्रैल मंथ में। जो पास का जो इंसान आ रहा है, ठीक है, यानी कि अगर आप किसी का वेट कर रहे हो वो इंसान आएंगे, आपको अप्रोच करेंगे, आपसे बात करेंगे, लेकिन फिर भी आप उतना ज़्यादा अच्छा फील नहीं करोगे। आपको ऐसा लगेगा कि अब हमें नहीं चाहिए, अब हम क्या करें, ठीक है, अब हम इंटरेस्टेड नहीं है, अभी हमारा बात करने का मन नहीं है। तो ऐसी वाली एनर्जी आपके अंदर आ जाएगी अप्रैल मंथ में। सो अप्रैल मंथ में बहुत ज़्यादा आपका लव लाइफ में फोकस रहेगा नहीं, और जो चीज़ें लव लाइफ में आपकी जगह लेगी आपके लाइफ में, उस चीज़ से आप बहुत ज़्यादा खुश या बहुत ज़्यादा अच्छा फील नहीं करेंगे कि oh my god finally things are working for me. तो मुझे लगता है कि आपके एक्सपेक्टेशंस थोड़े ज़्यादा हाई रहेंगे अप्रैल मंथ में भी अपने लव लाइफ को लेकर। तो अगर आप शादी करना भी चाहते हो, ठीक है, रिश्ता देख रहे हो, तो एक से बढ़कर एक रिश्ता आपके पास आएंगे, लेकिन आप चूज़ ही नहीं कर पाओगे, आपका मन ही नहीं करेगा कि कोई किसी को भी चूज़ करने का, ठीक है। तो ये एनर्जी मुझे दिख रही है कि लव लाइफ में यूनिवर्स आपको ऑप्शंस देंगे, यूनिवर्स आपको एक्सप्लोर करने का मौका देंगे, यूनिवर्स ऐसा सिचुएशंस क्रिएट करेंगे जहाँ पे आप अपने लव लाइफ को जो है बेहतर बना पाएँ। लेकिन मुझे नहीं लग रहा है कि आप ज़्यादा एनर्जी जो है इन्वेस्ट करने वाले हैं अपने लव लाइफ में अप्रैल मंथ में। आप थोड़ा सा जो है ना कटा कटा रहेंगे अपने लव लाइफ से अप्रैल मंथ में, क्योंकि आपका मन नहीं करेगा, अंदर से वो अर्ज नहीं आएगा कि मुझे कुछ करना चाहिए, मुझे लोगों से बात करना चाहिए, डेट पे जाना चाहिए, या शादी कर लेनी चाहिए, फिक्स करना चाहिए, या पास्ट पर्सन का वेट करते रहना चाहिए। तो ऐसी वाली एनर्जी यहाँ क्लियरली नजर आ रही है। तो चलिए देख लेते हैं कि करियर में अप्रैल मंथ आपके लिए कैसा रहेगा। हमारे पास है 10 ऑफ वॉन्ड्स। तो देखिए मुझे यहाँ नज़र आ रहा है कि काम में भी आपके करियर वाइज में अगर बात बोलूँ तो मुझे लगता है कि कोई अपॉर्चुनिटी आपको ज़रूर मिलेगी अप्रैल मंथ में जिस पे आप काम करना शुरू करोगे। या अगर आपका कोई आइडिया है, कोई स्टार्टअप है, कोई दिमाग में कोई प्लान है कि इस तरीके से प्रोसीड करना है करियर में, वो शुरू होंगे। न्यू क्लासेस शुरू हो सकते हैं आपके स्कूल के, कॉलेज के। तो मुझे लगता है कि आप बहुत ज़्यादा बिजी रहने वाले हो काम करने में, ठीक है। तो आपके करियर में मुझे लग रहा है कि कोई अपॉर्चुनिटी आपको डेफिनेटली मिल जाएगी अप्रैल मंथ में, और कुछ नई बिगनिंग के साथ मुझे लगता है कोई बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपके करियर से रिलेटेड उस पर आप लग जाओगे। तो किसी चीज़ की प्रिपरेशन हो सकता है स्टार्ट करो और मेहनत करना शुरू करो। तो मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा ही आप जो है ना फोकस करने वाले हैं अपने करियर में, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेने वाले हैं अपने करियर की, फाइनेंसेस की, और पूरी तरीके से ऑप्टिमिस्टिक हो जाने वाले हो आप, और बड़े बड़े गोल्स जो है सेट करने वाले हो और उस पर काम करने वाले हो। बेसिकली फिजिकली मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा मेहनत स्टार्ट होगा आपका अप्रैल मंथ से आपके करियर में, जो कि आपको आगे आने वाले वक्त पर ग्रोथ दिलाएगी या रिकग्निशन दिलाएगी। या फिर अभी तक अगर आप मेहनत करते आ रहे थे तो उसकी सफलता आपको अप्रैल मंथ में मिलेगी, लेकिन उसके बाद भी फिर से आपका हार्डवर्क शुरू होगा। यानी कि करियर में तो कुछ ना कुछ करते रहना पड़ता है, बिना विदाउट मेहनत जो है लाइफ में किसी को भी सक्सेस नहीं मिलता। सक्सेस मिलने के बाद भी मेहनत करना पड़ता है, ओके, ताकि वो चीज़ कांस्टेंट रहे या फिर और ज़्यादा आगे बढ़े। तो वही चीज़ मुझे यहाँ नज़र आती है कि आप बहुत ज़्यादा फोकस करने वाले हैं अपने करियर में, और आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी और आप जिसको ग्रैब करोगे एंड उसमें और भी ज़्यादा काम करना शुरू करोगे। ओके, सो देख लेते हैं कि आपका हेल्थ कैसा रहेगा अप्रैल मंथ में।
हमारे पास है the moon. Okay, सो आप ट्राई करें कि अप्रैल मंथ में ज़्यादा ज़्यादा फ्रेश फ्रूट्स खाएं, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा नहीं, बट हाँ एक अपने डाइट में पर डे में एक लो ग्लाइसेमिक जो फूड्स आते हैं, लो ग्लाइसेमिक के, उसको आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप ज़्यादा कार्ब्स इंटेक नहीं करना चाहते हो तो एक फ्रूट, फ्रेश फ्रूट ज़रूर इंक्लूड करें एटलीस्ट अप्रैल मंथ में। ट्राई करेंगे थोड़ा हेल्दी खाना खाएं, हेल्दी डाइट लें, ठीक है। और स्पाइसी वगैरह थोड़ा कम खाएं, क्योंकि आपके हेल्थ में मुझे लगता है कि थोड़ा मेंटली थोड़ी सी इश्यूज़ होने के चांसेस है जहाँ पे ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हो आप, ठीक है। और उस स्ट्रेस की वजह से इंडाइजेशन होना, ठीक है। अगर बहुत ज़्यादा ऐसा काम करते हो जहाँ पर आपको कंप्यूटर के सामने बैठे रहना पड़ता है, जहाँ पर आपको स्क्रीन की तरफ देखते रहना पड़ता है बहुत लंबे टाइम तक, तो अपने आइज़ को थोड़ा रेस्ट दो, ठीक है। ये एनर्जीज दिख रही है, पानी ज़्यादा पियो। तो हेल्थ में आपको थोड़ा सा ध्यान देना है अप्रैल मंथ में, क्योंकि अप्रैल मंथ पे आप बहुत ज़्यादा हसल करने वाले हैं, आपको टाइम नहीं मिलेगा ढंग से कुछ भी करने का। तो ट्राई करो कि डाइट को ठीक रखो, ठीक है, जो हाइड्रेशन है वो अच्छी तरीके से है, और अपने आइज़ को आराम दो, ठीक है। और ज़्यादा स्ट्रेस वगैरह मत लेना बेवजह की, क्योंकि वो होने के चांसेस मुझे यहाँ नज़र आ रहे हैं। स्ट्रेस की वजह से यहाँ पर चांसेस हैं कि इंडाइजेशन वगैरह भी आपका हो, तो उस पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना है, ठीक है। अपने मेंटल स्टेट को थोड़ा सा आपको ठीक रखना है, उसके लिए आपको फिजिकल एक्टिविटीज़ को भी इंक्लूड आप कर सकते हो, ताकि आप मेंटली थोड़ा एक्टिव रहें और ज़्यादा स्ट्रेस आपके लाइफ में ना रहे, ठीक है। तो एज सच कुछ इश्यूज़ यहाँ पर नहीं है, सब कुछ ठीक ही रहने वाला है। ओके, तो चलिए देख लेते हैं गाइडेंस आपके लिए क्या है। We have balance. तो यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि अप्रैल मंथ में आप ट्राई करें कि आप बैलेंस में रहें, ठीक है। मतलब ऐसे लोगों से जुड़े, ऐसे लोगों से बात करें जो आपके लिए अच्छा सोचते हो, जो आपसे बात करना चाहते हो, ठीक है। और ऐसे ऐसी जगह में इन्वेस्ट करें जहाँ से आपको पता है कि आपको उसका रिटर्न, उसका फल मिलेगा। बेवजह की चीज़ों में, ठीक है, टाइम वेस्ट करना, ये सब करने में थोड़ा सा ध्यान आप थोड़ा कम लगाएं और एक बैलेंस सर्च करें अपने लाइफ में, ठीक है। बैलेंस में रहने की कोशिश करें जहाँ पर सब कुछ लगभग आप ठीक ठाक तरीके से कर रहे हो, जिस तरीके से होनी चाहिए, आप फील कर रहे हो, सोच रहे हो एक बैलेंस लेवल पर। ऐसा नहीं ओवर थिंक कर रहे हो, ऐसा नहीं कि बिल्कुल सोच ही नहीं रहे हो। तो अपने आप को एक बैलेंस स्टेट में रखने की कोशिश करो। वो डिफ़िकल्ट है, लेकिन अगर आप प्रैक्टिस करना शुरू करते हो अपने आप को बैलेंस में रखना, हर एक चीज़ों को मेंटेन करना, तो you can definitely do it. So guys, ये थी आप लोगों की रीडिंग। I hope आपको पसंद आया। अगर पसंद आया तो please do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय पाइल वन।
हेलो पाइल नंबर 2, अगर आपकी साइन एयर साइन है यानी कि एक्वेरियस, लिब्रा, जेमिनाई, कुंभ, मिथुन, तुला, तो देख लेते हैं कि अप्रैल मंथ आपके लिए कैसा रहने वाला है। पूरी तरीके से मंथली प्रेडिक्शन कर लेते हैं आपके लिए। बाकी डिटेल्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें, आपको सारी डिटेल्स जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि पूरे मंथ की एनर्जी आपके लाइफ में कैसी रहने वाली है। जब तक मैं शफलिंग कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ पॉजिटिव रहिए। हमारे पास है डिसीट नंबर 25। तो देखिए, मुझे यहाँ पर लगता है कि आप थोड़े से डाइवर्ट होने के चांसेस हैं आपके अप्रैल मंथ। फॉर एन एग्जांपल, अगर आप किसी चीज़ की तैयारी कर रहे हो या फिर आपको अपना जो लाइफस्टाइल है उसे एक अच्छे लेवल पर लेके जाना है, ठीक है, आपको डाइट कंट्रोल करना है, आपको कोई चीज़ बहुत प्रोडक्टिव करनी है, ठीक है, तो आप क्या करोगे, आपका माइंड डाइवर्ट होगा। आपका ऐसा मन होगा कि चलो पढ़ाई नहीं करते हैं, कुछ और मूवीज़ देख लेते हैं या घूम लेते हैं, ठीक है, फ्रेंड्स के साथ चैटिंग कर लेते हैं। तो अप्रैल मंथ में चांसेस ऐसे हो सकते हैं आपके जहाँ पर आपको जिस जगह पे मेहनत करने की ज़रूरत है उस जगह पे आप मेहनत ना करके भटक जाओ या फिर आपका मन ना लगे, कंसंट्रेट ना कर पाओ, थोड़ा सा फोकस हटने लगे, तो इसके ज़्यादा चांसेस मुझे यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। एक और चीज़ मैं यहाँ पर आपको क्लियरली बताना चाहूँगी कि अप्रैल मंथ में अगर आप किसी अननोन पर्सन से मिलते हैं, ठीक है, फॉर एग्जांपल ऑनलाइन आपने मिले हो, ऑनलाइन आपका कोई दोस्त है जिसे आप अभी तक जानते नहीं हो, या फिर अप्रैल मंथ में किसी भी स्ट्रेंजर से अगर आपकी मुलाकात होती है, बहुत अच्छी तरीके से बातचीत होती है और वो आपको मिलने के लिए बोलते हैं या फिर वो आपको अपने पर्सनल चीज़ें शेयर करने बोलते हैं, तो don't do it, don't go for it. April month पे आपको पूरा पूरा ध्यान रखना है कि आप कैसे लोगों से मिल रहे हो, कैसे लोगों के साथ घूम रहे हो, ठीक है। तो अगर अप्रैल मंथ में आपको अपॉर्चुनिटी मिलता है कि कोई अचानक से ऑनलाइन फ्रेंड से आपको मिलने का मौका मिल गया, वो आपसे मिलने आ रहे हैं, आप जा रहे हो, ठीक है, या फिर कहीं पर भी स्ट्रेंजर से आपकी मुलाकात हो गई, वो आपको डेट पे बुला रहे हैं या फिर फिर से घूमने बुला रहे हैं, don't go for it, ignore कर दो, ठीक है, या फिर अपना पूरा टाइम लो, पहले जानो, क्योंकि चांसेस हैं कि आप गलत लोगों से मिले अप्रैल मंथ में। तो थोड़ा सा जो है आपको एक्टिव रहना है, थोड़ा सा दिमाग का यूज़ करना है आपको अप्रैल मंथ में, ठीक है। तो डरने वाली बात नहीं, यहाँ पर मैं क्लियरली गाइडेंस दे रही हूँ ताकि आप जो है सही पाथ पर चल पाएँ, ठीक है। तो ये मुझे यहाँ पर एनर्जीज आ रही है, आगे और भी कार्ड्स हम देखते हैं, फिर मैं आपको क्लियरली यहाँ पर बताती हूँ। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि आपके लव लाइफ में अप्रैल मंथ में क्या होने वाला है।
Four of Wands. Wow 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 wow, oh my God. So guys, April month आपके लिए, आपके लव लाइफ के लिए बेहतरीन साबित हो सकता है, ठीक है। क्योंकि मुझे नज़र आ रहा है कि हाँ, आप गलत लोगों से मिल तो सकते हैं, ठीक है, ये तो है ही है, ठीक है। या फिर अगर ऑनलाइन फ्रेंड है तो उनसे आपको मिलना नहीं है, ठीक है। फेस टू फेस वर्चुअली जो है रियलिटी में आपको मिलना नहीं है, टाइम लेना है। अप्रैल मंथ में एटलीस्ट नहीं करना ये सारा काम, ठीक है, अगर आपको उनके बारे में पता नहीं है तो। बाकी मुझे नज़र आ रहा है कि आपके लव लाइफ में या तो आपकी शादी फिक्स हो सकती है, या तो आपकी शादी हो सकती है, या रजिस्ट्री मैरिज जो होता है वो हो सकती है, या फिर अप्रैल मंथ में आप अपने फ्यूचर हस्बैंड या वाइफ से मिल सकते हैं, ठीक है। ऐसा मुलाकात नहीं कि दोस्ती हो जा रही है कुछ, बट हाँ, आप उन्हें for the first time 3D life में देखने वाले हो कि वो कैसे दिखते हैं, कौन है वो इंसान, ठीक है। बाद में फ्रेंडशिप, रिलेशनशिप वो बाद में कंटिन्यू हो सकता है, बट हाँ, आप उन्हें बस देख सकते हैं कहीं पर भी, ठीक है। बहुत एनर्जीज आ रही है कि जिम पे पॉसिबिलिटीज़ है, जिम में या कहीं पर भी हो सकता है, बट मुझे पता नहीं क्यों जिम वाली एनर्जीज यहाँ पर आई है। तो जो भी चीज़ है, मुझे यहाँ नज़र आता है कि आपके लव लाइफ में फाइनली स्टेबिलिटी आ रही है, फाइनली यूनिवर्स जो है आपको प्रोवाइड करवा रही है कि आप सही इंसान से मिलो जो आपको प्यार करे, ठीक है। या फिर फाइनली एक नया चैप्टर शुरू हो रहा है आपके लव लाइफ में। अप्रैल मंथ से ही मुझे लगता है उसकी शुरुआत हो जाएगी और फिर आप कभी भी मिल सकते हैं अपने लवर से, अपने जेन्युइन लवर से। तो ये कोई पास्ट का इंसान भी आ सकता है जो लौटने वाला है और उसके साथ आपकी रिकन्सिलिएशन, रियूनियन भी होने के पॉसिबिलिटीज़ है यहाँ पर। बहुत लोगों के लिए मुझे यहाँ नज़र आ रहा है कमिटमेंट, एक ऐसा लव आ रहा है अप्रैल मंथ से ही जिसके साथ आपका लाइफ टाइम होने वाला है, ठीक है। या तो उनके साथ शादी करके रहोगे या फिर लाइफ टाइम के लिए रहोगे विदाउट शादी, जो भी है, लेकिन एक कमिटेड पर्सन आपके लाइफ में आ रहे हैं। अब ये कोई न्यू हो सकता है, कोई पुराना इंसान हो सकता है, जो भी हो, लेकिन कमिटमेंट मिलने की जो जर्नी है वो आपकी शुरू हो गई है, ठीक है। तो trustworthy, loyal and loving person is entering in your life, ठीक है। ये इसकी गारंटी क्लियरली यहाँ पर है। अब वो कैसे भी आए लेकिन आएंगे, उसे आप पहचानो ना पहचानो अप्रैल मंथ में, वो भी अलग बात है, लेकिन हाँ, लव लाइफ में आपकी जो है फाइनली सीरियस तरीके से शुरुआत होने वाली है अप्रैल मंथ से ही। तो अभी जो अगर सिंगलनेस है, अकेलापन है, वो सब खत्म होने वाला है, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कि आपके करियर में अप्रैल मंथ में क्या होने वाला है। We have 7 of Cups.
ओके, सो देखिए मुझे यहाँ एनर्जी आ रही है कि आपके बहुत सारे ड्रीम्स हो सकते हैं, ठीक है, आपके बहुत सारे सपने हैं, या फिर आप एक जगह एक करियर पे एक प्रोफेशन में हो सकते हैं सस्टेन बहुत लंबे टाइम के लिए नहीं कर पाते हो। आपको लगता है कि आपको मल्टीपल चीज़ें करनी चाहिए और आप इंटरेस्टेड भी मल्टीपल चीज़ों में रहते हो, एक किसी एक चीज़ पे फोकस करते हो तो बहुत जल्दी बोर हो जाते हो, या फिर अपने कंसंट्रेशन लेवल को उस जगह पे कांस्टेंट नहीं रख पाते। तो करियर में मुझे लगता है कि आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगे, लेकिन आप समझ नहीं पाओगे कि मैं यहाँ करूँ या ये करूँ, ये कर लूँ कि ये कर लूँ, ठीक है। तो ये एनर्जीज मुझे यहाँ पर दिख रही है कि अप्रैल मंथ में आपके अंदर थोड़े से कन्फ्यूजन्स रह सकते हैं, because मुझे लगता है कि मल्टीपल चीज़ों में वर्क करने के चांसेस आपके बहुत बढ़ जाएंगे। हो सकता है मल्टीपल जॉब करना शुरू करो अप्रैल मंथ में, या मल्टीपल ऑफर मिले आपको और आप कंफ्यूज हो जाओ कि मैं किस तरफ जाऊँ, ठीक है। ऑफर आपको मिलेंगे, तरीके मिलेंगे, आइडियाज़ मिलेंगे और आप मल्टीपल भी काम करने वाले हो। अगर स्टूडेंट हो कुछ और भी करना शुरू करोगे, फ्रीलांसिंग करना शुरू करोगे, तो multiple ideas, multiple goals, multiple dreams आपके अप्रैल मंथ में रहने वाले हैं, जिसको लेकर आप कंफ्यूज रहने वाले हो कि पता नहीं क्या करना चाहिए, ठीक है। तो ऐसी आपकी एनर्जीज मुझे यहाँ पर लग रही है कि आपकी जो एनर्जी है वो छोटे छोटे हिस्सों में बढ़ जाती है, बहुत सारे जगहों में, बहुत सारे काम में, बहुत सारे पढ़ाइयों में, एक से ज़्यादा चीज़ों में हो सकता है कि आप इंटरेस्टेड हो तो एक से ज़्यादा चीज़ों में हो सकता है आप नॉलेज लेते हो, ठीक है। तो ऐसी वाली एनर्जी मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। अगर अप्रैल मंथ में आप कुछ इन्वेस्ट करना चाहते हैं, आप बिजनेस में हैं, एंटरप्रेन्योरशिप में हैं, तो इन्वेस्ट आपको नहीं करना है किसी भी तरीके का, ना पार्टनरशिप करना है, ठीक है। पार्टनरशिप आपको नहीं करना है अप्रैल मंथ में, ना आपको एक्स्ट्रा मनी इन्वेस्ट करना है, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है अगर आप बिजनेस में हैं तो। हाँ, खुद के लिए इन्वेस्ट कर सकते हो, लेकिन अगर किसी थर्ड पार्टी को आपको कुछ फाइनेंशियली देना है, प्रोवाइड करना है, या कुछ पार्टनरशिप का कोई ऑफर आया है, कोई जुड़ना चाहते हैं आपसे, तो don't go for it, okay, April month में एटलीस्ट। ओके, सो चलिए देख लेते हैं कि आपकी हेल्थ कैसी रहेगी। हमारे पास है 9 of coins. Okay, तो 9 ऑफ कॉइन्स से यहाँ पर नज़र आ रहा है कि आपकी हेल्थ में ऐसे इश्यूज नहीं आने वाले हैं, ठीक है। हेल्थ वाइज आप एक बिल्कुल ठीक रहोगे, बट इमोशनली आप कभी कभार थोड़े से इम्बैलेंस्ड फील कर सकते हैं इमोशनली, ठीक है। इमोशनली थोड़ा बहुत ड्रेन्ड, ठीक है, या फिर थोड़ी सी वीकनेस आपको फील हो सकती है। और एल्स यहाँ पर दिख रहा है कि हेल्थ में एज सच आपके बहुत कुछ ज़्यादा इश्यूज़ यहाँ पर नहीं आएंगे अगर आप डाइट वगैरह नॉर्मल तरीके से रखेंगे, ठीक है। कुछ सीरियस इश्यूज़ होने के यहाँ पर कोई चांसेस नहीं है। एंड अगर किसी मेडिकल इशू से आप जूझ रहे हो तो उसमें आपको इम्प्रूवमेंट देखने को ज़रूर नज़र आ जाएगा अप्रैल मंथ में ही, ठीक है। लेकिन हाँ, थोड़ी सी इमोशनल लेवल पर कभी कभार आपकी ड्रेनेज हो सकती है, या फिर आप बहुत ज़्यादा वीक फील कर सकते हैं कि एनर्जी नहीं है कुछ करने की, मन कर रहा है कि एक जगह पे पड़े रहो, सोते रहो, ठीक है। तो ऐसा फील, फटीग फील हो सकता है आपको। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा एक्टिव रखना है अपने आप को, टाइम पे उठना है, टाइम पे सोना है, ठीक है। तो ये सब आपको ध्यान देना है। चलिए गाइडेंस देख लेते हैं आपके लिए।
Love of animals. Okay, so आपको गाइडेंस ये मिल रहा है कि एनवायरनमेंट के साथ आप स्पेंड कर सकते हो अप्रैल मंथ में, ठीक है। अप्रैल मंथ में अगर आपका कोई पेट है तो उसके साथ थोड़ा ज़्यादा से ज़्यादा टाइम बिताने की कोशिश करो, ठीक है। और फीड कर सकते हो स्ट्रेस वगैरह को. और साथ में आपको बताया जा रहा है कि अपने आप को ओपन करो अफर्मेशंस को यूज़ करके कि आप जो है यूनिवर्सल मैसेजेस को रिसीव करने के लिए रेडी हो। मतलब यूनिवर्स आपसे ना बात करना चाहती है बार बार, आपके एंजल्स जो हैं, आपके स्पिरिट गाइड्स हैं ना, वो आपसे कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि आप उनकी बातों को सुनने के लिए रेडी नहीं हो, इग्नोर कर देते हो उन्हें। तो वो चाहते हैं कि आप अपने आप को ओपन करें ताकि वो आपको direct messages दे पाएँ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में। तो उस चीज़ को आप कैसे ओपन कर सकते हो, अफर्मेशन ट्राई करो, ठीक है। प्रे कर लो एंजल्स को या अफर्मेशन ट्राई करो। इससे मुझे नज़र आ रहा है कि डेफिनेटली आपको जो है ना आंसर्स मिलने शुरू होंगे। और किसी को भी आपको हर्ट नहीं करना है अप्रैल मंथ में। अप्रैल मंथ में कोशिश करना है जितने भी लोगों से मिलो या फिर जितने भी लोग आपके आसपास हैं, एनिमल्स है, किसी को भी हर्ट नहीं करना है, ठीक है। इंसेक्ट्स वगैरह जो होते हैं उनको भी हर्ट नहीं करना है, उनको भी किल नहीं करना है, ठीक है। भगा सकते हो, ठीक है, अगर कोई इंसेक्ट्स आ जाता है घर में या कुछ है, लेकिन मारना नहीं है, ठीक है, बिल्कुल नहीं मारना है। सो गाइस, ये थी आप लोगों की रीडिंग। I hope आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please to like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए bye bye. Pile 2, hello pile number 3। अगर आपकी साइन वाटर साइन है, यानी कि कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइशियस, कर्क, वृश्चिक, मीन, तो देख लेते हैं अप्रैल मंथ आपके लिए कैसा रहने वाला है, क्या होगा इस मंथ। गाइडेंस भी देखेंगे और पूरी तरीके से प्रेडिक्शन कर लेते हैं। सो एक टाइमलेस रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, आप सबके लिए है, आप सब देख सकते हैं। बाकी डिटेल्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लें, आपको सारी डिटेल्स जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि इस पूरे महीने में आपकी एनर्जी कैसी रहेगी, आपकी लाइफ की एनर्जी। तो जब तक मैं शफलिंग कर रही हूँ आप लोग प्लीज़ पॉजिटिव रहिए। हमारे पास है man holding a coin, wow. So देखिए यहाँ पर मुझे लग रहा है अप्रैल मंथ में सबसे पहली चीज़ यहाँ पर मुझे रिसीव हुई कि कोई एक पर्सन आपके लाइफ में एंटर करने वाला है, ठीक है। कोई न्यू इंसान, मुझे एनर्जी से आ रही है, कोई न्यू इंसान जिनके साथ होता है कि आपकी आगे आने वाले वक्त पर रिलेशनशिप हो या मैरिज हो। कोई एक ऐसा इंसान जो बहुत इंडिपेंडेंट, बहुत स्टेबल, बहुत वेल्थी, बहुत वेल नोन पर्सन की एंट्री आपके लाइफ में हो सकती है। दूसरी चीज़, अप्रैल मंथ पे मुझे लगता है कि आप बहुत ज़्यादा रिसीविंग मोड पे होने वाले हैं, बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल गेन्स आपके होने वाले हैं। अगर आप किसी वर्क से जुड़े हुए हैं, बहुत ज़्यादा आपको नज़र आएगा कि फाइनेंशियल जो फ्लो है वो आपका बढ़ चुका है। कोई अपॉर्चुनिटी, कोई ऑफर मिल सकती है जिससे आपकी जो फाइनेंसेस है वो बढ़ जाए। लेकिन मुझे यहाँ डेफिनेटली नज़र आ रहा है कि अप्रैल मंथ में आपके प्रमोशन होने के चांसेस हैं, नई जॉब लगने के चांसेस हैं। अगर किसी एग्जिस्टिंग जॉब में हो उसमें आपकी इंक्रीमेंट हो सकती है, किसी बिजनेस में हो उसमें आपकी प्रॉफिट्स और भी ज़्यादा बढ़ सकती है। तो ओवरऑल मुझे नज़र आता है कि आपको रिकग्निशन भी मिल सकता है, एक पहचान मिल सकता है, और भी ज़्यादा लोग आपको जान सकते हैं अगर आप किसी एंटरटेनमेंट फील्ड से हैं, ओके, फैशन इंडस्ट्री से हैं, क्रिएटिव फील्ड से हैं तो ठीक है। अबंडेंस आपके लाइफ में आ रहा है अप्रैल मंथ में। अप्रैल मंथ में आपको नज़र आएगा कि आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ आ रही हैं, आपकी ज़िंदगी में अच्छाई आ रही है, आपके ज़िंदगी में आपके जो सपने हैं वो पूरे होने शुरू हो चुके हैं। तो कुछ ऐसे इवेंट ज़रूर होंगे जिससे आप बहुत ज़्यादा हैप्पी फील करोगे और आपको ऐसा महसूस होगा कि ईश्वर ने आपकी जो प्रेयर्स है वो सुन ली और फाइनली चीज़ आपके लिए हो रही है, ठीक है। ये एनर्जी मुझे यहाँ पर डेफिनेटली नज़र आ रही है। कोई इंसान आपके लाइफ में आ सकता है, अब उनको आप अपनाओ या ना अपनाओ वो आपकी मर्ज़ी, लेकिन कोई एक इंसान आ सकता है जिसकी जो कि बहुत ज़्यादा वेल नोन होंगे और जिनके हेयर्स थोड़े लॉन्ग हो सकते हैं, ठीक है। ये बहुत कम लोगों के लिए पॉसिबल है लेकिन होगा ज़रूर। तो चलिए और भी कार्ड्स देख लेते हैं। लेकिन हाँ, फाइनेंशियल वाइज, करियर वाइज आप बहुत ही ज़्यादा ग्रो करने वाले हैं अप्रैल मंथ में, ये तो मुझे क्लियरली यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। Great energies. चलिए और भी कार्ड्स देखते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि आपके लव लाइफ में अप्रैल मंथ में क्या होने वाला है। We have Queen of Coins. Can you believe this guys? Can you believe this? This is a man holding a coin which is equal to your King of Pentacles or King of Coins, and this is Queen of <laughs> Coins. Oh my God, oh my God. आपके लव लाइफ में क्या होने वाला है गाइस? आपके लव लाइफ में तो मुझे लगता है कि फ्यूचर स्पाउस आपके लाइफ में आ रहे हैं, या फ्यूचर स्पाउस के साथ आपकी इंगेजमेंट होगी, ठीक है, या आपके एग्जिस्टिंग लवर आपको प्रपोज कर सकते हैं अप्रैल मंथ में फाइनली शादी के लिए, रिंग विंग पहना सकते हैं, आपको सरप्राइज़ दे सकते हैं, ठीक है। सिंगल हो तो येस, मुझे तो लग रहा है कि फ्यूचर स्पाउस से ही मिलोगे, फ्यूचर हस्बैंड या वाइफ से ही मिलोगे, नेक्स्ट लवर नहीं दिख रहा मुझे। मुझे लग रहा है कि एकदम लाइफ पार्टनर से मिलोगे, लाइफ पार्टनर के साथ कमिटमेंट में आओगे, या लाइफ पार्टनर आपको प्रपोज करेंगे शादी के लिए, या फिर लाइफ पार्टनर के साथ फर्स्ट टाइम मीटिंग होगी, या देखोगे उन्हें आंखों से फर्स्ट टाइम, या आपके फ्यूचर स्पाउस ही आपके तरफ कोई ऑफर लेकर आ सकते हैं, ठीक है, काम से रिलेटेड, ठीक है। पहले आप नहीं समझ पाओगे लेकिन बाद में आपको रियलाइज़ होगा। तो अप्रैल मंथ में मुझे लगता है कि आपके जीवन साथी के साथ कुछ तो आपका होगा, ठीक है, या तो पहली मुलाकात, या अगर ऑलरेडी वो आपकी ज़िंदगी में है, या अगर पास से है कोई वो लौटेंगे, ठीक है। तो कुछ सीरियस यहाँ पर होने वाला है अप्रैल में, ठीक है। मतलब जो आपके लिए बना है अब जो वेट है ना वो ओवर हो चुका है। मतलब किसी को अगर ढूंढ रहे थे, अपने जीवन साथी को अब तक ढूंढ रहे थे, तो अप्रैल मंथ से ढूंढना बंद। अप्रैल मंथ से आपको दिख जाएगा कि oh my god I got him और हर। ओके, तो यही क्लियरली मुझे यहाँ नज़र आ रहा है। सेम पेज पर जो इंसान है आपके साथ वो यहाँ पर आने वाले हैं, ठीक है। मतलब आप जिस पेज पर हो उसी पेज के इंसान, मतलब आप जैसे इमोशनली सोचते हो, फील करते हो, वैसे ही इंसान आपके लाइफ में आएंगे। बहुत सिमिलर एनर्जीज दिख रही है मुझे, दोनों की इंडिपेंडेंट एनर्जीज दिख रही है कि आप भी बहुत सक्सेसफुल हैं, ये भी बहुत सक्सेसफुल हैं, ठीक है। और मुझे लगता है कि कुछ सीरियस यहाँ पर होगा आपके लव लाइफ से रिलेटेड। ओके, सो कुछ मुझे फ्यूचर स्पाउस से रिलेटेड ही चीज़ें दिख रही हैं। लेकिन ये जो मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ ये यहाँ पर तभी होगा अप्रैल मंथ में जब आप अपने कंफर्ट जोन से निकलेंगे। मुझे लगता है कि आप अपने कंफर्ट जोन में हो या फिर चार दीवारियों के अंदर हो, घर में हो और बस सोचते हो कि मेरे प्रिंस चार्मिंग या मेरा ड्रीम गर्ल आ जाए घर में ही, तो घर में दस्तक तो वो देंगे नहीं, आपको ही निकलना पड़ेगा, तभी आप मिल सकते हो, ठीक है। <laughs> तो मुझे नज़र आ रहा है कि आप घर में हो तो जाओ बाहर निकलो, घूमो फिरो, ठीक है, या थोड़ा सा <laughs> अपने तरफ से भी एफर्ट्स लगाओ। घर में बैठकर जीवन साथी नहीं मिल सकता। <laughs> एनीवे, सो चलिए देख लेते हैं कि आपके करियर में क्या होने वाला है अप्रैल मंथ में। The lovers, उफ <laughs> गाइस मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आप काम के सिलसिले में अपने फ्यूचर स्पाउस से मिलने वाले हो। मतलब आपकी जो लाइफ की जो लव लाइफ है, जो करियर है, वो कनेक्टेड हो जाएगी अप्रैल मंथ से। या तो आप अपने फ्यूचर स्पाउस के प्रोफेशन में कोई सर्विस लेने जाओगे as a client, as a customer, या वो आएंगे, वाइस वर्सा हो सकती है, या दोनों कलीग की तरह काम करोगे, सीनियर जूनियर की तरह काम कर रहे हो, ऑफिस में ऑलरेडी हो या होने वाले हो, कुछ ऐसा चीज़ मुझे लगता है। या बिजनेस में हो सकता है, पार्टनरशिप में आप इस पर्सन के साथ हो या होने वाले हो, ठीक है। तो काम से ही आप दोनों की चीज़ें शुरू होंगी, ऑफिशियल लेवल पर शुरू होंगी, ठीक है। तो देखिए मुझे यहाँ पर नज़र आता है कि अगर आप बिजनेस में हैं, किसी भी तरीके के बिजनेस में हैं, ठीक है, जहाँ पर आप खुद से करते हो कुछ, बहुत ज़्यादा प्रॉफिट आपको नज़र आएगा। जैसे मैंने पहले ही आपको बताया, बहुत ज़्यादा गेन्स आपको नज़र आएगा, ठीक है। ये एनर्जी मुझे यहाँ क्लियरली नज़र आ रही है। बिजनेस में आप हो तो बहुत ही ज़्यादा आपको प्रॉफिट नज़र आएगा अप्रैल मंथ में। जॉब वगैरह भी करते हो तब भी मुझे लगता है कि यहाँ पर फाइनेंशियल इंक्रीमेंट होने के चांसेस हैं, लोग आपको पसंद करेंगे, आपके साथ में जो को वर्कर्स हैं वो आपको पसंद करेंगे, ठीक है। आपकी प्रमोशन होने के चांसेस हैं, प्रमोशन ट्रांसफ़र होने के चांसेस हैं, ठीक है। और आपको चॉइसेस मिल सकते हैं, ठीक है, मतलब ऑफ़र मिल सकते हैं कि अगर आप कोई पर्टिकुलर प्रोफेशन में हो तो एक से ज़्यादा कंपनीज जो है ना आपको हायर कर सकती है या फिर आपको बुला सकती है अपने कंपनी में, एक से ज़्यादा जॉब ऑफ़र आपको मिल सकता है, ठीक है।
डेफिनेटली मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है कि आपको अपॉर्चुनिटीज़ ज़रूर मिलेंगी और वो भी एक से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगे और एक से ज़्यादा ऑप्शंस मिलेंगे आपके करियर में। और मुझे लगता है कि उसके जितने भी आपके पास ऑप्शंस आएंगे करियर से रिलेटेड, उसमें हर एक में यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स एंड यूनिवर्स ही उस चीज़ को भेज रहे हैं ताकि आप अपने सपनों को पूरा कर सकें, ठीक है। तो ये एनर्जी मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। तो चलिए देख लेते हैं कि आपकी हेल्थ कैसे रहने वाली है अप्रैल मंथ में। बहुत ही अच्छी एनर्जीज है guys, water signs amazing. We have Six of Wands. Okay, so health में एज सच इश्यूज नहीं आएंगे आपको, लेकिन हाँ आप फिजिकली थोड़ा सा टायर्ड फील कर सकते हैं या फिर आपको बॉडी पेन महसूस हो सकता है, ठीक है। आपको लग सकता है कि आपने बहुत मेहनत कर ली, लेग्स पेन हो सकता है, हेडेक हो सकता है, ठीक है, पूरी बॉडी की पेन हो सकती है फिजिकल एक्टिविटीज़ की वजह से, वर्कआउट की वजह से या फिर इन जनरली, ठीक है। तो ट्राई करें कि सप्लीमेंट्स लें अगर किसी चीज़ की कमी है, अच्छे तरीके से एक बार मेडिकल चेकअप करवा लें और देख लें कि अगर विटामिन मिनरल्स की जो है ना ज़रूरत है तो आप उस चीज़ को इनटेक कर सकते हैं। बट फिजिशियन के कंसल्टेशन के बगैर खुद से आपको कुछ भी नहीं खा लेना है, ठीक है। आप पहले एक बार डॉक्टर दिखाओ अगर आपको अभी से टायर्डनेस फील होता है तो या कुछ लगता है तो, और अगर बॉडी पेन वगैरह होता है तो उसको भी आप दिखाओ, क्योंकि अप्रैल मंथ में चांसेस हैं कि थोड़ा सा फटीग फील करो, थोड़ा सा टायर्ड फील करो एंड थोड़ी सी बॉडी पेन रहे, कमर दर्द रहे, ठीक है। ये एनर्जी मुझे यहाँ दिख रही है, तो उस चीज़ पे थोड़ा सा ज़्यादा आप ध्यान दो। आप मुझे लग रहा है कि आपको थोड़ी सी सप्लीमेंट्स एंड थोड़े से विटामिन्स वगैरह की ज़रूरत है, लेकिन उसको भी आपको डॉक्टर को कंसल्ट करने के बाद ही इनटेक लेने हैं, बिना सोचे समझे बिना जाने, ठीक है, इनटेक नहीं करना है, ठीक है। क्योंकि बहुत लोग अपने आप ही गुरु बन जाते हैं और खुद ही खाना शुरू कर देते हैं दवाई वगैरह बिना जाने समझे, तो ये बहुत गलत चीज़ है, ये बॉडी को आपको गलत तरीके से भी अफेक्ट कर सकता है, ठीक है। तो उसका ध्यान ज़रूर रखें। तो चलिए गाइडेंस देख लेते हैं आपके लिए। हमारे पास है कंटेम्पलेशन। वाह, यहाँ पे देखिए एक रेनबो है, यहाँ पे यूनिकॉर्न है। ओके, सो आपको यहाँ पे बताया जा रहा है कि अप्रैल मंथ में ना थोड़ा सा शांत रहने की कोशिश करें। अगर आप बहुत शॉर्ट टेम्पर्ड हैं, स्टबन है किसी चीज़ को लेकर, तो वैसे एनर्जी को ना थोड़ा हटा दीजिए, थोड़ा सा शांत रहने की कोशिश करें और इंटरप्रेट ज़्यादा करें। कोई ऑफर आ रहा है, कुछ करना चाहते हो तो उसे समझें कि किस तरीके से कर सकते हो, कैसे करना बेहतर होगा। जितना हो सके अपनी एनर्जी को कंजर्व करने की कोशिश करें। बेवजह की चीज़ों में, बेवजह की फालतू गॉसिप्स में, बातचीत में, घूमने फिरने में ज़्यादा टाइम ज़ाया ना करें अप्रैल मंथ में, ठीक है। ज़्यादा बोलने में भी टाइम वेस्ट ना करें। लाइक होता है ना फ्रेंड्स के साथ हम बोलते रहते हैं, बात करते रहते हैं, तो बहुत टाइम बीत जाता है, कुछ भी आलतू फालतू बात, तो उस चीज़ को थोड़ा सा इग्नोर करने की कोशिश करें या ना करने की कोशिश करें। थोड़ा सा जो है शांत रहने की कोशिश करें, अपनी एनर्जी को थोड़ा सा जो है ना टाइम देने की कोशिश करें अप्रैल मंथ में। ये आपको गाइडेंस यहाँ मिल रही है। सो गाइज ये थी आप लोग की रीडिंग। I hope आपको पसंद आया। अगर पसंद आया तो please do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय। श्री।
हेलो पाइल नंबर 4, अगर आपकी साइन फायर साइन है यानी कि एरीज, लियो, सजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु, तो देख लेते हैं अप्रैल मंथ आपके लिए कैसा रहने वाला है। सो ये एक टाइमलेस रीडिंग है, जनरल रीडिंग है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, आप सबके लिए है, आप सब देख सकते हैं। बाकी डिटेल्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें, आपको सारी डिटेल्स जो है ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी देखने के लिए। ओके, सो let's see, सबसे पहले देख लेते हैं कि आपकी लाइफ की एनर्जी इस अप्रैल मंथ में पूरी तरीके से कैसे रहेगी। तो जब तक मैं शफलिंग कर रही हूँ तब तक आप लोग प्लीज़ पॉजिटिव रहिए। We have 7 chakra archangel Uriel number 41। तो देखिए अप्रैल मंथ में मुझे यहाँ पर क्लियरली नज़र आ रहा है कि आपके लाइफ में ना आपकी जो क्राउन चक्रा है वो यहाँ पर एक्टिव होने वाली है, यानी कि आप बहुत सारी चीज़ों में सही गलत डिफ्रेंशिएट करोगे। अगर किसी चीज़ में आपको सच्चाई नहीं पता, ठीक है, डायरेक्शन लेस हो, कुछ भी हो, आपको अपने आप समझ आएगा कि आपको आगे क्या करना है, अपने लाइफ को किस नज़रिए से देखना है, ठीक है, आगे की प्लानिंग सब क्लियरली कर पाओगे, ठीक है। अगर कोई लोग हैं जो जेन्युइन नहीं है आपके लाइफ में तो उन्हें भी आप पहचान जाओगे बहुत ईजीली, ठीक है। अगर आप स्टूडेंट हैं, पढ़ाई में मन नहीं लगता या पढ़ाई नहीं कर पाते हो तो आपको कंसंट्रेशन जो है ना वो आपकी बिल्ड होगी, ठीक है, और आप पढ़ पाओगे अच्छे तरीके से, ठीक है, प्रिपेयर कर पाओगे, आपकी प्रिपरेशन जो है वो एक्सेलरेट कर जाएगी। आपको समझ आना शुरू होगी। अगर कोई काम करते हो, कोई कोर्स कर रहे हो लेकिन समझ नहीं आता है, ठीक है, ढंग से प्रैक्टिस नहीं कर पाते हो या ढंग से उस चीज़ को कर नहीं पाते हो तो करना शुरू करोगे। सो ऑल अबाउट मुझे यहाँ पर नज़र आता है नॉलेज, तो चांसेस हैं कि आप कुछ नया शुरू करें रिलेटेड टू your study, ठीक है, आपकी कॉलेज ओपन हो या कॉलेज एडमिशन लो आप, या किसी कोर्स में एडमिशन लो आप, ऐसी पॉसिबिलिटीज़ है, ठीक है। हो सकता है कि आपको कंप्लीशन भी मिल सकता है किसी तरीके के पढ़ाई की, ठीक है, सर्टिफिकेट मिल सकती है, ग्रेजुएशन कंप्लीट हो सकती है, ठीक है। तो कुछ मुझे लगता है नॉलेज से रिलेटेड एंड स्टडीज़ से रिलेटेड, ठीक है, या फिर एक इनर विजडम होता है उससे रिलेटेड। तो मुझे लगता है कि आप पूरी तरीके से एक्टिव होने वाले हो, आप समझ पाओगे कि आपके लाइफ में कहाँ गलत चीज़ें हो रही हैं, कहाँ सही हो रही है, ठीक है, और आपको क्या करना है, किस तरीके से आगे बढ़ना है अपनी ज़िंदगी में। बहुत क्लैरिटी आपके लाइफ में एंटर कर रही है अप्रैल मंथ में, और मुझे लगता है बहुत ज़्यादा एंजल ब्लेसिंग्स आपको अप्रैल मंथ में मिलने वाला है किसी ना किसी रीज़न से, किसी ना किसी वजह से, ठीक है। तो चलिए और भी कार्ड्स हम देख लेते हैं। और एक यहाँ पर एनर्जी आ रही है, अगर आप अनएम्प्लॉयड थे बहुत टाइम से, अगर आपकी डिग्रीज हैं लेकिन आप अनएम्प्लॉयड थे तो फाइनली आपको एम्प्लॉयमेंट मिल जाएगा अप्रैल मंथ में, तो ट्राई कर सकते हैं आप, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं कि अप्रैल मंथ में सबसे पहले आपके लव लाइफ में क्या होने वाला है।
We have King of Coins. So we have King of Coins. तो यहाँ पर मुझे नज़र आता है आपके लव लाइफ से रिलेटेड। तो देखिए, सबसे पहले चीज़ मुझे यहाँ पर बहुत लोगों के लिए नज़र आ रहा है कि आपका ध्यान बहुत ज़्यादा लव लाइफ में रहेगा नहीं, ठीक है। ये एनर्जी मुझे यहाँ दिख रही है। लेकिन लव लाइफ से रिलेटेड आपकी कोई एक नई शुरुआत हो सकती है, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि अगर आप किसी लवर के साथ हो तो उनके साथ आप रहना शुरू करो फाइनली, या किसी के साथ बहुत conflict on and off situation चल रही है तो उनके साथ आपकी बॉन्ड स्ट्रांग होना शुरू करे अप्रैल मंथ में। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि कोई एक फाउंडेशन बन रहा है आपके लव लाइफ में। अगर आप सिंगल हो तो कहीं ना कहीं आप अपना माइंड सेट करने वाले हैं कि आपको अपने लव लाइफ से क्या चाहिए, कैसा इंसान चाहिए, किस तरीके से चाहते हो, कब चाहते हो। तो it's all about you कि आप क्या चाहते हो, ठीक है। तो मुझे यहाँ नज़र आता है कि अगर किसी स्पेसिफिक पर्सन से डील कर रहे हो आप, तो मुझे लगता है कि उसमें आपको बेटरमेंट नज़र आएगा, उस पर्सन के साथ उस रिश्ते में आपको बेटरमेंट नज़र आएगा। और अगर आप सिंगल हो तो मुझे लगता है बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाने वाले हो कि अभी आपको कोई इंसान चाहिए भी या नहीं, उसकी ज़रूरत है भी या नहीं, अगर है तो किस तरीके के इंसान चाहिए और कैसे चाहिए, कब चाहते हो, ये सब चीज़ें क्लियर होंगी। आप अपने अपने माइंड को आप क्लियर करने वाले हैं, ठीक है। ये एनर्जी मुझे दिख रही है। तो एक फाउंडेशन यहाँ पर बन रहा है आपके लव लाइफ से रिलेटेड। तो चांसेस हैं कि कोई रिश्ता आए आपका, अगर आप अरेंज मैरिज देख रहे हो करना या फिर किसी को ढूंढ रहे हो शादी करने के लिए, फ्यूचर प्लानिंग के लिए, तो आपको मिलेगा और आप समझ पाओगे कि हाँ मुझे इनके ऊपर टाइम इन्वेस्ट करके इन्हें देखना चाहिए, परखना चाहिए या नहीं। हो सकता है आप डेट करना शुरू करोगे अप्रैल मंथ में, ये एनर्जी मुझे आ रही है, ठीक है। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि आपके करियर में क्या होता है। लव लाइफ में तो हमने देख लिया। The hierophant. सो देखिए, हायरोफेंट से यहाँ पर नज़र आ रहा है कि आपकी प्रमोशन हो सकती है, ठीक है। आपको जॉब लग सकती है, आप फाइनली किसी चीज़ की स्टडीज़ में जा सकते हो, फर्दर स्टडीज़ के लिए आपको मौका मिल सकता है, ठीक है। एनरोलमेंट हो सकती है आपकी, एडमिशन हो सकती है आपकी, कोई नई प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हो अगर प्रैक्टिकल फील्ड से रिलेटेड कुछ वर्क करते हो तो, इंटर्नशिप शुरू हो सकती है आपकी, ठीक है। ये एनर्जी मुझे यहाँ पर आ रही है। किसी जगह में आपको बॉस बना दिया जा सकता है, ठीक है। ये एनर्जी भी मुझे दिख रही है। सो करियर वाइज मुझे बहुत अच्छी स्टेबिलिटी, पावर, अथॉरिटी आपको मिलती हुई मुझे नज़र आ रही है, जहाँ पर आपके हाथ में पावर होगा और आप आपके अंडर लोग रहेंगे काम करने वाले, आप सीनियर पोजीशन पे जाने वाले हैं, या फिर ऐसी जगह पे जहाँ पर आपके पास ऑलरेडी बहुत ज़्यादा नॉलेज वगैरह है, ठीक है, जहाँ पर आपको किसी के अंडर दबना नहीं पड़ रहा है। तो करियर वाइज मुझे लग रहा है बहुत अच्छा होगा। फाइनेंसेस वाइज मुझे लगता है कि अगर आप बिजनेस में हो तो बहुत सारे लोग जुड़ सकते हैं, ठीक है, या फिर बहुत सारे लोग एम्प्लॉय बनना चाहेंगे आपके वर्क में, आप हो सकता है कि लोगे भी।
और साथ में मुझे लगता है कि टीम वर्क बहुत अच्छे तरीके से आपका होने वाला है। जितने भी लोगों से जुड़े हो वो पूरी तरीके से मुझे लगता है कि वो एफर्ट्स जो है डालेंगे ताकि आपका बिजनेस आगे बढ़ पाए, ठीक है। तो जेन्युइन एनर्जीज आपको रिसीव होगी, ठीक है। और एल्स मुझे नज़र आता है कि आपके फाइनेंसेस वगैरह सब अच्छे रहेंगे, बैलेंस रहेंगे, ठीक है। और जैसा आप एक्सपेक्ट कर रहे हो वैसा ही आपको मिलेगा अपने करियर से रिलेटेड, प्रोफेशन से रिलेटेड, फाइनेंसेस से रिलेटेड अप्रैल मंथ में। तो अप्रैल मंथ में जो एक्सपेक्ट कर रहे हो, जैसा सोच रखा है कि ये होना चाहिए वो होना चाहिए, वो डेफिनेटली अप्रैल मंथ में आपका हो जाएगा, आपको नज़र आ जाएगा, ठीक है। ओके, तो चलिए देख लेते हैं कि आपका हेल्थ कैसा रहने वाला है। और ये भी हो सकता है कि आप अपना जॉब स्विच करें अप्रैल मंथ में। अगर किसी एक जगह पे रह रहे हो, रीलोकेट कर सकते हो या स्विच कर सकते हो, पुराने जॉब को छोड़कर नए जॉब में जा सकते हो, पुराने बिजनेस आइडिया को छोड़कर नए बिजनेस आइडिया में जा सकते हो, ये भी पॉसिबिलिटीज़ हैं, स्विच कर सकते हो, ठीक है। अप्रैल मंथ में ये मौका मिल सकता है आपको। नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स, तो यहाँ पर एनर्जीज आ रही है कि आप थोड़े से हसल कर सकते हो, मतलब यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ, ये करना वो करना, ठीक है। टाइम मैनेज ना कर पाना किसी चीज़ के लिए, ठीक है, या फिर थोड़ा सा ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ रहा है आपको अपने घर से अपने काम के लिए जाने के लिए, एजुकेशन के लिए जाने के लिए। तो एज सच आपके कुछ इश्यूज़ यहाँ पर नहीं आएंगे, ठीक है। हेल्थ से रिलेटेड मुझे लगता है कि नॉर्मल ही रहने वाले हैं, लेकिन आपको जो है ना थोड़ी सी जो भाग दौड़ है उसको थोड़ा सा कम करना होगा, ठीक है। मतलब जितना हो सके उतना करना है, ज़रूरत से ज़्यादा या फिर अपने कैपेसिटी से ज़्यादा वर्क आपको नहीं लेना है, लोड नहीं लेना है आपको, ठीक है। तो थोड़ी सी आराम से करने की यहाँ पर आपको कोशिश करनी है। और अगर आप खुद खाना बनाते हैं या फिर नाइफ्स का, शार्प मटेरियल्स का इस्तेमाल करते हो अपने डे टू डे लाइफ में, तो उससे थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो कट्स वट्स वगैरह होने के चांसेस हैं, तो उससे आपको थोड़ा सा ध्यान रख कर कुकिंग करना हो, या अगर आप शार्प मटेरियल से बहुत डील करते हो तो उस चीज़ में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, और एल्स आपकी हेल्थ में एज सच इश्यूज़ यहाँ पर नहीं आएंगे, ओके। और हाँ, अगर आप व्हीकल्स का यूज़ करते हैं, आपका खुद का व्हीकल है, तो ड्राइविंग के समय पूरा ध्यान रखें कि आप हेलमेट पहने हुए हैं, और ड्राइविंग भी जो है वो एक एवरेज स्पीड से, नॉर्मल तरीके से अच्छे से करें, ओवरटेक करने की कोशिश ना करें किसी को, और रोड के जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस है उसे फॉलो कर कर आराम से हेलमेट वगैरह पहने, किसी को साथ में लेकर जाते हैं तो उन्हें भी हेलमेट पहनने के लिए बोलें। तो अगर आप खुद की व्हीकल है, आपकी बाइक है, स्कूटी है, कार है, तो जब आप ट्रैवल करो तो थोड़ा ध्यान रखकर आपको ट्रैवल करना है, ध्यान रखकर आपको राइडिंग करना है, ठीक है। यस, चलिए देख लेते हैं गाइडेंस आपके लिए क्या है।
हमारे पास है रिलैक्सेशन। तो आपको यहाँ पर बताया जा रहा है कि अप्रैल मंथ में आप चाहें आप ज़्यादा से ज़्यादा ना थोड़ा सा योगा कर सकते हैं, बाहर में जाकर किसी पार्क में चले गए, ग्राउंड में चले गए, ठीक है, पार्क में थोड़ा सा योगा कर सकते हो या पार्क में एक्सरसाइज कर सकते हो या पार्क में नॉर्मली घूम सकते हो, वॉकिंग कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे गाइडेंस मिल रहा है कि अपने लिए थोड़ा सा टाइम निकालना है आपको अप्रैल मंथ में, और जितना हो सके यूनिवर्स के साथ जुड़कर फिजिकल एक्टिविटीज़ करना है, यानी कि थोड़ा सा पार्क में आपने घूम लिया, ठीक है, या फिर किसी मरीन ड्राइव के साइड में बैठ गए, ठीक है, थोड़ा ठंडा ठंडा हवा चला, थोड़ा सा रिलैक्स करना है अपने आप को, ठीक है, नेचुरल तरीके से ही। या फिर योगा कर लिया कहीं पर टेरेस में जाकर कर लिया, खुद का गार्डन है वहाँ पर जाकर कर लिया, अपने घर से बाहर निकल कर कर लिया अच्छी जगह पर, ठीक है। तो ये आपको गाइडेंस मिल रहा है। सो गाइज ये थी आप लोग की रीडिंग। I hope आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो please do like, comment, share and subscribe. मैं मिलती हूँ आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में गाइज, तब तक के लिए बाय बाय। 4।